लगातार दिली में कॉंग्रेस की सीसी की बैठक जारी है, मुखे मंत्री अशोग गहलोद, पाइलेट और पांडे भी इस बैठक में शामिल है देर श्याम तक लिस्ट के जारी होने की संभावना लगातार जताई जा रही है आपको बतादे बैठक के माध्यम से लगादार उमीदवारों के चैन पर मंथन किया चा रहा है और इस बैठक में मुखे मंत्री उप मुखे मंत्री सहीत तमाम दिगस नेता भी शामिल है और प्रतियाशियों के चैन को लेकर लगातार इस बैठक में मन्थन क्या चा रहा है और इसी खबर पर अपडेट देने के लिए हमारे साथ एवन संबादाता प्रित किरन फोन लाइन पे मुझूद है प्रित लगातार सीसी की बैठक चारी है और क्या संबावना है देर रात तक क्या लिस्ट जारी हो जाएगी और अगर जारी होगी तो क्या उमीद है कौन सी सीट से किसका नाम करीब करीब तै हो चुका है पूरी लगाई जारी है जोटी कि पहले सुची जारी हो जाए सीजी की बैटक अभी भी जारी है और शाव में करीबन साड़े चार बजे ये बैटक शिरू हो गई थी ऐसे में उम्मी ये लगाई जा रही है कि आज जिस तरीके से चर्चा और ते कि वेबग गैलोोव को टिकेट दी जा सकती है तो राहुल गांडी तरीकें से जो हो है उन्होंने नाम उजाया है और राहुलि गांदी कहीं की इस वारे में वेबग गैलोव को टिकेत्स दीत्ति जाने को लेकर पूरी तरीके जा रही है तो जो क्यास है वो पूरी तरीके से लगाए जा रहे हैं कि अपने कुछ भी पेर में बैटक कतम हो जाएगी और बैटक के बाद प्रित जानना चाहेंगे क्या उमीद है 25 लोग सबसीटों में से क्या आदी से जादा घोष्टना हो जाएगी उमिद्वारों की 15-16 नाम इस लिस्ट से बाहर आएंगे जिपरीत तमाब जान कर देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और आप लगातार हमें इस खबर पर अपडेट करते रही है आपको बता दें देर रात तक कॉंग्रेस की राजस्थान में पहली लिस्ट जारी होने की संभावना है लगातार इस बैठक के मादम से मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री और साथी प्रभारी अविनाश पांडे चर्चाएं कर रहे हैं लेकिन अंतियम फैसला चुकि वैभाव गहलोत का भी इस बार लोगसवा में जोत्पूर की लिस्ट से नाम लगबग तय माना जा रहा है आज देर रात तक कॉंग्रेस के लिस्ट बाहर आ जाएगी